तीसरा सील कामेसू मिक्षा चारा वेर्वनी सिख्खा पदंग समादयामी ये जो तीसरा सील है क्योंकि सील सारे ही बहुत ज़्यादा महत्पुण है और पाँच सील तो पूरे धम की जान है अगर धम मैंसे ये सील निकाल दे जाएं तो धम खतम हो जाता है कामेसू मिक्षा चारा यानि काम में या काम पर मिक्षा अचार का मतलब है मिथ्या आचरण या जूटा आचरण गलत आचरण गलत वेवार ना करने की सिख्खा लेता हूँ सिख्खा मतलब सिख्खा लेता हूँ एजूकेशन लेता हूँ ऐसा मैं वेर्मनी का मतलब है ऐसी में पृतग्या करता हूं ऐसा मैं गिर्ण करता हूं कामेसू का जो अर्थ है वो बताया जाता है कि काम वासना से लिपता है काम वासना मतलब sexual activities से पाली प्रानी भासा में काम का मतलब होता है pleasure या enjoyment और उसको गर्ण करने वाले senses यानि के अगर संस्काइद भासा में कहें तो इंदरी या senses हो गए या अगर पाली प्राकितिक में कहें तो ये हो जाएंगे हमारे आयतन 5 तरह के आयतन या पांच आयतन या सडायतन जिनको बोलते हैं जिसमें छे आयतन हो जाते हैं सडायतन यानि छे इंद्रियां गर संस्काइट भासा में कहें क्योंकि इंद्र जो शब्द है वो पाली में नहीं आता आधारे है इसलिए इसको आयतन बोलते हैं स्राइतन का मतलब है छे आइतन और पाच आइतन का मतलब है पाच आइतन आइतन क्या होते हैं जिन से हम गरन करते हैं कोई चीज आइतन बेसिकली खिलकी को भी आइतन बोलते हैं विंडो या दरवाजे यानि छे दरवाजे जिन से हम कोई चीज बोड़ी के अंदर इंपुट है कि 5 सील ग्रस्त लोग के लिए होते हैं और ग्रस्त लोग सभी चीजों में involved होते हैं क्योंकि प्रकरती को develop करना है आगे बढ़ाना है आगे चलना है भिक को इन चीजों में lift नहीं होते या इनसे वो परह होते मगर जो ग्रस्त लोग हैं मेरे जैसे लोग या जो साधरन लोग हैं वो इन चीजों में समय लिफ्ट होते हैं जैसे जो काया का आनन्द है काया का सुख है यानि कि अगर इस पर्स कहीं से होता है तो दोनों तरह का टच होता है खराब टच भी, बेड टच भी और अच्छा टच भी होता है कोई किसी से हाथ मिलाता है हाथ मिलाना अच्छा हो सकता है मैं अगर अगर वो हाथ को दबाए और बहुत ज़्यादा दबाए और हाथ को तोड़ने लगे तो वो खराब टच हो जाता है कोई किसी की सर पे मालिस करे और मालिस करने के बाद में वो उसको जोड से दबाए कि उसका सर तूटने लगे या फूटने लगे तो वो मालिस फिर खराब में आ जाती है ऐसे यहाँ जो लिमिट बताई है कामे सु मिच्छा चारा यानि कि जो आनन्द है जो आप जोई ले रहे हैं जो आप एंजोई कर रहे हैं उसकी एक लिमिट है उस लिमिट से परे जो जाते हैं आगे बढ़ जाते हैं उसको मिच्छा आच्रन बोलते हैं उसको गलत वहवार बोलते हैं जहां तक वो limit है, वहां तक वो आचरण ठीक है और जब वो limit को cross करता है तो वो आचरण खराब है कोई खूवसद बच्चा है, अगर या खूवसद महीला है या खूवसद पुर्ष है, आप उसको देखें, निहारें और उसकी पसंजा करें, यह एक Lithium में आता है एक ग्रस्तों के लिये हैं एक खाना बहुत अच्छा हो सकता है खाना तरीके से खाएंगे, कम खाएंगे वो आचन में आता है और अगर खाना ठूठ ठूठ के खाएंगे दो टाइम के एक साथ खाएंगे जवजस्ती खाएंगे, बिना पचे खाएंगे गलत तरीके सिखाएंगे तो वो फिर मिथ्य आचन में आ जाता है वो कामेसू मिच्छा आचन में आता है मिथ्य मतलब मिच्छा यानि गलत आचन में गलत वेवार में आता है आप कार चला रहे हैं, कार को आरामस चलाएं, सब का ध्यान रखते हुँ चलाएं वो आपके सही आशन में आता है मगर कार की आप over speed करने है बहुत ज़्यादा speed बढ़ा दे है वहाँ टकरा के चले हैं लोगों को डर लगे accident होने का chance बढ़ जाए या accident हो जाए तो वो फिर मिच्छा आशन में आता है मिथ्य आशन में आता है गलत आशन में आता है गलत वेवार में आता है यानि आप गाड़ी चलाने का जो कामेसू कर रहे हैं जो आप आनंद ले रहे हैं वो आनंद फिर मिच्छा आशन में आ जाता है आप कहीं काम पर हैं कहीं आप जैसे दुकान पर हैं दुकान पर बैठे हुए हैं और दुकान पर बैठके आपने किसी से सो रुपे लिए और सो रुपे की जगे आपने उसे 80 रुपे का सामान कम करके तोल दिया तो यह आपका मिच्छा आच्रण में आ जाता है। यह कोई अपसर है और वो अपसर नियम से काम ना करके अपने परसनल फायदे के लिए कोई काम करे या परसनल किसी का नुकसान करना सुरू करे तो वो मिच्छा आच्रण में आ जाता है। अपसर निया लोगों के फायदे के लिए होता है और उस लिमिट में रहता है। जब से मरता है तब से लगातार उसको ध्यान लखना होता है। अगर मेरे सेहरो गाओं के लिए ये काम ठीक है तो क्या पूरी दुनिया के लिए ये काम ठीक है। अगर मन ये कहता है कि ये काम सब लिए ठीक है तो वो फिर सही आचन में आता है। मिच्छा आचन में नहीं आता है। ये इसका test और इसका check होता है कि कैसे आप ये judge करेंगे कि कोई काम मिच्छा आचन में आता है या नहीं आता है। इस काम को, यानि मिच्छा आचरण के लिए इस पश्ट रूप से बुद्ध ने गाइडनाईस बनाई हुई है, जो भिक्षा के लिए सेपरेट सेपरेट करगे 277 साती है और भिक्षा के लिए 311 है और साधान मनुस्य के लिए उसके मन कोइना होता है, कि ऊसका मन क्या कहता ह क्या नहीं कहता है मिच्छा आच्रण सबसे पहले मन में आता है यानि कि जब भी कोई आप काम करेंगे वो गलत है या सही है यानि मिच्छा है मिथ्था है गलत है या वो सही है ये काम सबसे पहले मन में आता है मन इसको बता देता है फिर ये वानी में आता है यानी के शब्दों में आता है शब्दों जब आप बोलेंगे तो सामने वाले भी समझ जाएंगे और आप खुद भी समझ जाएंगे कि अब जो आप ये बोल रहें ये आच्छन ठीक है या ये खराब है आपने किसी को गरत बात कही वो मिथ्थ आचन में आती है जोटी बात कही वो मिथ्थ आचन में आती है चुगली की वो मिथ्थ आचन में आती है आपने कहीं बात को बड़ा चड़ा कर बोल दिया वो मिथ्थ आचन में आती है तो ये सबसे पहले मन में आती है फिर वाड़ी में आती है फिर ये काया से यानि के सरीट से कैसे हम काम करते हैं कम में आती है आपके काम जो कर्म करते हैं उसके नुसर आती है एक साधरान मनुष से भी इसको अच्छी तरह से जज और चेक कर लेता है कि अब ये जो वो कर रहा जब भी मिच्छा अचार करेगा या जूटा बात कहेगा वो पकड़ा जाता है अगर वो अंदर जहाक ले देख ले तो उसे पता चल जाता है कि यह आचरण ठीक नहीं है उससे बचना चाहिए धन्यवाद शली जाता है वा कि यह अंधित। झाल झाल कर दो कर दो प्रुब साट शुद रो थाल जले जले बाल इन साटल कर दो प्राइस के कर दो दो जार, कस दो भूल है, भूल से लंगो घ्रिट दान्स कर दो हम ल हाँ, तर दो टो बूल जाए होता है, झाल ठेल टुट नदेल टुट रखिएब के अजाज़ कर दो सकते हैं झाल झाल टुटिए लग टुटिए लग्याज को प्रफ़ टूटिए रखिएर टुटिए इजाज टुटिए टुटिए हैं कर दो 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 कर कर दो बाता है कि अ घूल ऑूलब। हुआ हैं झाल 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 झाल